प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत करते हैं।
भर आती है आंखें मेरी, कलवरी के प्रेम जब याद करूं, धन्यवाद के सिवाय पिता नहीं जुबां पे कोई और बयां। स्तुति के सिवाय पिता नहीं जुबां पे कोई और बयां। तेरे प्रेम को याद करूं, कृपा स्मरण करूं, कैसे तेरी स्तुति ना करूं। तेरी करुणा याद करूं, बलिदान पर सोचूं, कैसे तेरी स्तुति ना करूं। मेरे यीशु, मेरे यीशु।
आज का संदेश प्रभु के दास Joe C Abraham Assam से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
परमेश्वर का नाम की महिमा हो। मुझे सुनने वाला हर एक भाई बहनों को जल्दी आने वाला प्रभु यीशु मसीह के पावन नाम में हमारा प्यार भरा नमस्कार। आइए आज का मनन के लिए हम लोग पढ़ेंगे इफिसियों का पत्री दूसरे अध्याय एक से तीन तक। इफिसियों का पत्री दूसरे अध्याय एक से तीन तक। उसने तुम्हें भी जिलाया जो अपने अपराधों और पापों के कारण मरे हुए थे, जिनमें तुम पहले इस संसार की रीति पर और आकाश के अधिकार के हकीम अर्थात उस आत्मा के अनुसार चलते थे जो अब भी आज्ञा ना मानने वालों में कार्य करता है। इनमें हम भी सबके सब पहले अपना शरीर की लालसाओं में दिन बिताते थे और शरीर और मन की इच्छाएं पूरी करते थे और अन्य लोगों के समान स्वभाव ही से क्रोध की संतान थे। पिछले सप्ताह में हम लोग देख रहे थे हमारा पिछले जीवन का जो अवस्था मसीह में आने के पहले या उद्धार में आने के पहले हमारे अवस्था किस प्रकार है, और उसमें जो पहले बात हम लोग देखा था पिछले सप्ताह में, हम लोग अपराधों और पाप के कारण मरे हुए थे और प्रभु यीशु मसीह हमें उस अवस्था से जिलाया है। उस, उसके बाद दूसरे बात हम लोग देख सकते हैं उसका दूसरा पद में, जिनमें तुम पहले इस संसार की रीति पर चलते थे। हम लोग उद्धार के पहले हम लोग संसार की रीति पर चलने वाला थे।
आज भी हम लोग दुनिया में देखने से लोग संसार के अनुसार चलते थे, संसार की रंग बिरंगी बातों में, मौज मस्ती में और पाप की जीवन में, अंधकार में उस प्रकार लोग चलते हैं। और हम लोग भी, हम विश्वासी लोग भी प्रभु में आने के पहले उस प्रकार थे, संसार की रीति पर हम लोग चलते थे। अर्थात हमें जीवन नहीं था, हम लोग मरे हुए लोग थे, पाप और अपराधों के कारण मरे हुए थे, जीवन नहीं थे। इसलिए संसार किस तरफ जाता है उस तरफ हम लोग भी चलने वाला लोग था। जैसा एक मरा हुआ मछली, जैसे जो पानी जिस तरफ जाता है वह उस तरफ जाता है, वैसा हम लोग भी संसार की जिस प्रकार जाते हैं उस प्रकार हम लोग संसार के पीछे, संसार की रीति के अनुसार हम लोग जाने वाला लोग था। और उसके बाद में हम लोग उधर पढ़ता है, और आकाश के अधिकार के हकीम अर्थात उस आत्मा के अनुसार चलते थे जो अब भी आज्ञा न मानने वालों में कार्य करता है। इधर हम लोग देखते हैं उस आकाश के अधिकार के हकीम मतलब शैतान के बारे में। शैतान के पीछे हम लोग चलते थे, उस हकीम का अनुसार हम लोग चलते थे। शैतान हमारा जीवन का हकीम था या मालिक था, और उसके बातों को हम लोग मानकर उसके पीछे में हम लोग जाने वाला लोग था। इफिसियों का पत्री छह अध्याय उसका बारह पद में ऐसे पढ़ता है, हमारा ये मल्लयुद्ध लहू और मांस से नहीं परंतु प्रधानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हकीमों से और उस दुष्टता की आत्मिक सेनाओं में, में है, से है जो आकाश में है। शैतान का एक बड़ा राज्य है इस दुनिया में, उसमें प्रधान है, अधिकारियां है, इस संसार के अंधकार के हकीम और दुष्टता की आत्मिक सेना जो आकाश में है। हम विश्वासी लोग भी उद्धार में आने के पहले वो शैतान के अनुसार, शैतान के पीछे उसका इच्छाओं को पूरे करते हुए हम लोग भी जाने वाला लोग था। उसके बाद में हम लोग इधर देखता है तीसरा पद में, इनमें हम भी सबके सब पहले अपने शरीर की लालसाओं में दिन बिताते थे और शरीर और मन, मन की इच्छाएँ पूरी करते थे और अन्य लोगों के समान स्वभाव ही से क्रोध की संतान थे। हम लोग अपना शरीर के अनुसार शरीर की लालसाओं में बिन दिन बिताते थे और शरीर और मन की इच्छाएँ पूरे करते थे। हम लोग अपना शरीर के हिसाब से, शरीर का इच्छा के अनुसार उसका अभिलाषाओं को पूरा करने के लिए हम लोग शरीर के अनुसार हम लोग चलते थे।
सिर्फ शरीर के बारे में सोचता है, शरीर का सुख विलास के बारे में सोचता है और उस प्रकार के शरीर के इच्छाओं के अनुसार पाप में हम लोग जीवन बिताने वाला लोग थे प्रभु में आने के पहले। देखिए हमारा मरा हुआ अवस्था जो है कितना भयंकर था। हम अपराधों और पापों के कारण मरे हुए थे और उस मरे हुए अव-, जो, जो अवस्था है वो कितना भयानक है। हम लोग संसार के पीछे संसार के अनुसार हम लोग चलते थे, शैतान की इच्छाओं को पूरा करके शैतान को इस इच्छा के अनुसार हम लोग चलते थे। शैतान हमारा हकीम थे और हम लोग शरीर के अनुसार अपना शरीर के इच्छा के अनुसार उसके लालसाओं को पूरा करने के लिए हम लोग जीवन जीने वाला लोग था। और उधर हम लोग पढ़ते हैं तीसरा पद का आखिरी में हम लोग पढ़ा था और, अ, हम लोग इधर देखा अन्य लोगों के समान स्वभाव ही से क्रोध की संतान थे। हम लोग ये सब करते करते हम लोग क्रोध के संतान थे। सिर्फ परमेश्वर का क्रोध हमारे ऊपर आना था और हमारा दूसरा कुछ भी हक हमारा जीवन में नहीं थे। परमेश्वर का दंड के योग्य था। हम लोग स्वभाव ही से क्रोध के संतान थे। हमारा जीवन सत्यानाश की ओर जाते थे। हमारा जीवन अंधकार से भरे हुए थे। बचने का कोई उम्मीद हमारा जीवन में नहीं थे और हम मरे हुए अपराधों और पापों के कारण मरे हुए लोग थे और उस मरे हुए अवस्था में हम लोग सड़ते हुए जाने वाला लोग था। अभी भी जो लोग प्रभु को नहीं पाया, उद्धार के अनुभव में नहीं आया, उसका जीवन भी इस प्रकार है। वो दिन प्रतिदिन सड़ते जा रहा है। लेकिन परमेश्वर का नाम की महिमा हो, क्योंकि उस अवस्था से प्रभु हमें जिलाया है और वो हमें जिलाया। हम लोग मरे हुए अवस्था से प्रभु हमें जिलाया है। पहले हम लोग संसार के अनुसार चलने वाला, शैतान के अनुसार चलने वाला, अपना शरीर के अनुसार चलने वाला लोग था, लेकिन आज संसार, शैतान और शरीर हमारा दुश्मन है। परमेश्वर का प्रसन्न करने वाला एक जीवन हम लोग बिताना है। कभी भी संसार के लिए हम लोग नहीं जीना है, शैतान के लिए नहीं जीना है और इस शरीर के लिए नहीं जीना है और परमेश्वर के लिए जीना है। परमेश्वर की इच्छा को पूरा करना है और वही हमारा मकसद और हमारा लक्ष्य होना है। परमेश्वर उसके लिए आप सभी को मदद करे। परमेश्वर का नाम की महिमा हो।